अभिवादन स्वीकार कीजिए ब्रजेश मिश्रा का, आप देख रहे हैं द डिबेट और आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस की बढ़ती हुई गंभीर महामारी की। उत्तर प्रदेश कोरोना वायरस के बेहद संकट में घिर चुका है। यहाँ कोरोना वायरस का संक्रमण इतनी तेजी से विस्तार रूप धारण कर रहा है कि अब यह शहरों से निकलकर गाँव, ग्रामीण और खलिहान तक पहुँच चुका है। उत्तर प्रदेश का शायद ही कोई जनपद, शायद ही कोई शहर ऐसा बचा हो जहाँ इस वायरस ने खासी तबाही न मचाई हो। इस कदर तबाही और बर्बादी का आलम है कि लोग सड़कों पर बेहाल हैं, परेशान हैं। विशेष तौर पर लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज और वाराणसी में स्थितियाँ बेहद खराब हो चुकी हैं। इतनी खराब कि लोग अस्पताल के बाहर मर रहे हैं। कोविड कमांड सेंटर के बाहर सीएमओ की स्लिप न मिलने के कारण वो भर्ती नहीं हो पा रहे हैं, वहीं पर मर रहे हैं। आज तमाम डेथ सिर्फ इसलिए रिपोर्ट हुई क्योंकि उनको ऑक्सीजन नहीं मिला। आप सोचिए कि सिर्फ ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की किल्लत के चलते तमाम लोगों को दम तोड़ना पड़ा, उनकी मृत्यु हुई, उनकी मौत हो गई और बेहद दर्दनाक तरीके से लोग मारे जा रहे हैं। और ये सब कुछ हमारी और आपकी आँख के सामने हो रहा है, सरकार की नाक के नीचे हो रहा है और सरकार देख रही है। अपने ही नागरिकों को बचा पाने में सरकार विफल हर क्षण दिखाई दे रही है। प्रदेश में इस तरह का माहौल शायद ही पहले कभी किसी ने देखा हो, जब एक अदद बेड और ऑक्सीजन के लिए हमारे ही प्रदेश के नागरिक, हमारी माताएँ बहनें, हमारे भाई बहन तड़प रहे हों। तड़प तड़प कर मरते हुए लोगों को हम देखने को मजबूर हैं। राजधानी लखनऊ से लेकर वाराणसी तक, बांदा से लेकर बहराइच तक और गाजियाबाद से लेकर गोरखपुर तक हर तरफ हाहाकार है। सरकारी आंकड़े कुछ भी कह रहे हों, लेकिन स्थितियाँ बहनों भाइयों बेहद खराब हैं। हालात बहुत ही विकराल हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि सरकार का स्वास्थ्य तंत्र ढह चुका है, ध्वस्त है। टेस्टिंग को लेकर लाइन है, अस्पताल में लाइन है और शमशान घाट में भी लाइन है। गाजियाबाद का कल का हमने आपको दृश्य दिखाया, लखनऊ का दृश्य दिखाया, शमशान घाट पर लाशों की कतार लगी हुई है। मरने वालों की संख्या इतनी है कि हम आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। सरकारी डेटा भले ही कोई और कहानी कह रहा हो, हकीकत इससे कोसों दूर है। सरकार विफल रही है अपने लोगों को इलाज मुहैया करा पाने में। राजधानी लखनऊ में किसी को एक बेड दिला पाना इस वक्त सबसे मुश्किल काम है। और कुछ आप मांगेंगे शायद मिल जाएगा, लेकिन राजधानी लखनऊ में इस वक्त इलाज के लिए ना तो कोई डॉक्टर तैयार है, ना अस्पताल है, ना बेड बचे हैं। लोग सड़कों पर पड़े हुए हैं, अस्पताल के बाहर लाइनें लगी हुई हैं, बिना ऑक्सीजन के लोग मर रहे हैं। आईसीयू बेड की तो बात ही मत पूछिए, सामान्य ऑक्सीजन लोगों को नसीब नहीं है। ये हालात इस कदर खराब हो चुके हैं। सरकार ने दावा किया था कि हम 2000 आईसीयू बेड लगाएंगे एक हफ्ते पहले, और कहा था उसके 48 घंटे बाद 2000 और आईसीयू वेंटिलेटर युक्त बेड देंगे। आज तक वो आईसीयू वेंटिलेटर बेड्स का आता पता नहीं है। किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के अधिग्रहण की घोषणा हुई थी, आज तक उस हॉस्पिटल को चालू नहीं किया जा सका है। सिर्फ एक वार्ड वहां पर चल रहा है, कोविड वार्ड। बलरामपुर हॉस्पिटल लखनऊ का यही हाल है। प्रयागराज में स्वरूप रानी मेडिकल कॉलेज के अलावा कोई ऐसी जगह नहीं जहां इंतजामात हों। वाराणसी में भी एक वायरस भयानक तरीके से फैला है और वहां लोग ऑक्सीजन के लिए तड़प रहे हैं। वाराणसी में, काशी में दवाएं मिल नहीं रही हैं। टैमीफ्लू जैसी सामान्य दवाएं गायब है मार्केट से। रेमडेसिविर पाना तो अमृत की बूंद पाने समान है। इसी उत्तर प्रदेश में खुलेआम ये इंजेक्शन चालीस हजार, पचास हजार प्रति इंजेक्शन की दर पर बेचा जा रहा है। लोग खरीदने को मजबूर हैं, अपने गहने गिरवी रखकर, घर बेचकर लोग ये इंजेक्शन खरीद रहे हैं जिसकी ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। पूरी सरकार ऐसा लगता है असहाय बैठी हुई है। लोग मरने को मजबूर हैं, उनको सहायता उपलब्ध नहीं है। सरकार के पास तमाम संसाधन और विकल्प होने के बावजूद उस दृढ़ इच्छा शक्ति की कमी दिखती है जो अपने नागरिकों को बचाने के लिए होना चाहिए। एक लोकतांत्रिक डेमोक्रेटिक चुनी हुई सरकार का यह प्राथमिक दायित्व है कि वो अपने नागरिकों की रक्षा करें, जन स्वास्थ्य की रक्षा करें, किसी भी कीमत पर करें। इसी बात की आप शपथ लेकर आते हैं। लेकिन आज मेरे प्रदेश के नागरिक तड़प तड़प कर मरने को मजबूर हैं, तिल तिल कर मरने को मजबूर हैं। टेस्टिंग की बात भूल जाइए बहनों भाइयों, लोग बिना टेस्टिंग के मर रहे हैं। ऑक्सीजन लेवल इस कदर डाउन है कि एक सांस मिल जाए, हर आती हुई एक सांस जीवन की उम्मीद जगाती है। हर आता हुआ एक फोन डराता है, लोग मदद मांग रहे हैं, रो रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, और आप चाह के भी उनकी मदद नहीं कर सकते हो। ऐसे हालात मैंने तो नहीं देखे।
सरकारी बयानों में all is well, everything is fine, but ground के हालात क्या हैं? लोग मर रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, और आप क्या कर रहे हैं? इंस्पेक्टर राज चला रहे हैं। उत्तर प्रदेश में कोई भी कोविड मरीज सीधे अस्पताल में भर्ती नहीं हो सकता, उसको सीएमओ की परमिशन चाहिए, जिसको रेफरल लेटर कहते हैं। कोई सीएमओ देता नहीं, वो अस्पताल भर्ती नहीं कर रहे हैं, जांच आप करते नहीं हैं। इस कदर अंधेर कर दी मैंने तो जीवन में नहीं देखी थी। और आज तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी यह बात कह दी। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 15 पेज के आज अभी शाम को आए आदेश में उत्तर प्रदेश सरकार को जमकर लताड़ा है और कहा कि आप कोरोना वायरस की दूसरी वेव के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। लोग सड़कों पे मर रहे हैं, उनका टेस्ट नहीं हो रहा है, वीवीआईपी के लिए अलग इंतजाम, आम आदमी तीन तीन चार चार दिन उसकी टेस्ट रिपोर्ट नहीं दे रहे हैं आप, उसका टेस्ट नहीं हो रहा है, लोगों के पास दवाएं नहीं मिल रही हैं, हाई कोर्ट कह रहा है। स्पष्ट शब्दों में कोर्ट ने कहा कि पांच शहरों में लॉकडाउन करो और जन स्वास्थ्य से बड़ी कोई गारंटी, कोई चीज नहीं हो सकती डेमोक्रेसी में। लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने हाई कोर्ट को मना कर दिया है। बयान जारी किया है यूपी सरकार ने कि हम लॉकडाउन नहीं लगाएंगे। ये जिद क्यों? आप लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते हैं, बिल्कुल मत लगाइए, लेकिन जनता जो मर रही है इनको इलाज कौन देगा? इनको दवा कौन देगा? इनको इंजेक्शन कौन देगा? इनको अस्पताल में कौन भर्ती कराएगा? इनको ऑक्सीजन कौन देगा? इनको आईसीयू बेड कौन देगा? यह जिम्मेदारी किसकी है? जिस काम के लिए आप चुने गए हैं उस काम को नैतिक तौर पर निभाना आपकी जिम्मेदारी है, संवैधानिक तौर पर निभाना आपकी जिम्मेदारी है। और आप क्या कर रहे हैं? आपके अपने ही लोग मर रहे हैं, आपकी आंख के सामने मर रहे हैं, तड़प तड़प कर मर रहे हैं, गिड़गिड़ा कर मर रहे हैं, एक अदद सांस के लिए, एक अदद ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए मर रहे हैं। वो कौन सा ऐसा पत्थर दिल व्यक्ति होगा जो आज की डेट में उत्तर प्रदेश के भीतर मायूस, परेशान और द्रवित नहीं होगा? जो लोग उत्तर से प्रदेश से बाहर हैं, हो सकता है कि उन्हें अंदाजा ना हो कि यहां क्या चल रहा है। बहनों भाइयों, यहां हालात बहुत खराब हैं और खराब से भी खराब हैं। कोरोना ने पकड़ लिया तो जीवित रहोगे, इलाज नहीं मिलेगा, मर गए तो इज्जत से अंतिम संस्कार भी नहीं मिलेगा। ये हालात उत्तर प्रदेश के भीतर। और इलाहाबाद हाईकोर्ट का आज का पंद्रह पेज का ऑब्जर्वेशन पढ़ लेना, क्या नहीं लिखा उन्होंने। सरकार के दावों की बखिया उधेड़ दी हाईकोर्ट ने।
इसके बाद भी सरकार जिद पर अड़ी है कि हम हाईकोर्ट का आदेश नहीं मानेंगे। मत मानिए, आपकी हुकूमत है, जैसा मर्जी चाहें करें, लेकिन ये भी तो देखिए कि जो लोग मर रहे हैं वो आपके अपने लोग हैं, वो हमारे इस प्यारे देश के नागरिक हैं, हमारे भाई बहन हैं। किसी का माँ है, किसी का बेटा है, किसी का भाई है, किसी का दोस्त है, किसी का रिश्तेदार है। हम अपनों को खो रहे हैं। ये कोई कीड़े मकोड़े नहीं मर रहे हैं, हमारे अपने लोग मर रहे हैं, हमारे अपने लोग जिन्होंने अपने प्रियजनों को खोया है, उनकी जिंदगी बर्बाद हो गई है। आप उस दुख की कल्पना नहीं कर सकते हैं। रोंगटे खड़े हो जाएंगे जब आपको पता चलेगा कि उत्तर भारत के सबसे बड़े डॉक्टर, प्रयागराज के डॉक्टर जेके मिश्रा, उसी स्वरूप रानी अस्पताल में बिना इलाज के तड़प तड़प कर मर गए, जिस मेडिकल कॉलेज को उन्होंने खड़ा किया था। डॉक्टर जेके मिश्रा के पढ़ाए बड़े बड़े डॉक्टर आज बड़े हॉस्पिटलों के मालिक हैं या नामचीन डॉक्टर हैं। इलाहाबाद का बच्चा बच्चा जानता है डॉक्टर जेके मिश्रा को, बिना इलाज के वो मिश्रा जी मर गए। उनकी पत्नी डॉक्टर रमा श्रीवास्तव, वो भी उतनी रमा मिश्रा, वो भी उतनी ही नामचीन डॉक्टर हैं। आज वो जीवन के लिए संघर्ष कर रही हैं। कौन नहीं जानता डॉक्टर जेके मिश्रा को, क्या हुआ उनके साथ। अब भी आपकी आंख नहीं खुलेगी तो किन परिस्थितियों में आपको जगाया जाए, कैसे आपको बताया जाए कि हमारी मदद करिए, हम बहुत तकलीफ में हैं, हम बहुत कष्ट में हैं, हमारे लोग मर रहे हैं, इन्हें बचाइए। उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव कराए जा रहे हैं, ऐसी निर्लज्जता की कल्पना आप कर सकते हैं? गांव-गांव तक कोरोना फैल चुका हो और गांव में आपको पता है कि ना अस्पताल है, ना दवा है, ना इलाज है। क्या हो गया इस देश को, क्या हो गया हमारे प्यारे प्रदेश को? क्यों नहीं सुन रही हैं सरकारें और कब सुनेंगी? ये स्थिति अवसाद की तरफ बढ़ रही है, अब तकलीफ देखी नहीं जा रही है। लोगों के आंसू सूख चुके हैं, अपनों को मरते जिन्होंने देखा है वो जिंदगी भर इस दर्द को भुला नहीं पाएंगे। ये दर्द बहुत भयानक है और जीवन भर तकलीफ देने वाला है। इस दर्द की कोई इंतहा नहीं है बहनों भाइयों, भयानक दर्द है और ये तकलीफ सदियों तक याद रखी जाएगी कि हमने अपनी आंख के सामने अपने लोगों को मरते तड़पते ऑक्सीजन के लिए गिड़गिड़ाते देखा है। इस दृश्य की कल्पना नहीं कर सकते हैं आप। ये त्रासदी है, ये महाविपदा है, ये घनघोर अत्याचार है, ये सिस्टम की विफलता है, ये स्वास्थ्य व्यवस्था का ढह जाना है, ये जन स्वास्थ्य का पूरी तरह ढह जाना है।
इस पर सिर्फ अफसोस किया जा सकता है और बताया जा सकता है कि सरकारों की विफलता ने न जाने कितने हमारे देश के प्यारे बहनों भाइयों की जान ले ली और लगातार मर रहे हैं वो। ये सिलसिला तो अभी शुरू हुआ है, ये जाकर कहाँ थमेगा ये कोई नहीं जानता। बड़े बड़े चिकित्सक भी नहीं जानते कि ये दूसरी वेव कितना कहर ढाएगी। हालात सचमुच बेकाबू हैं। आप घर पे रहिए, मेरी आपसे यही इल्तिजा है। कुछ बयान सुने आप, फिर मैं डिबेट को आगे बढ़ाता हूँ।
आज रात को 10 बजे से अगले सोमवार को सुबह 5 बजे तक छः दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है। इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशियल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी। इन छः दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्तर के ऊपर और दिल्ली में बेड्स की व्यवस्था करेंगे। केंद्र से हम मदद मांग रहे हैं, उनसे लगातार संपर्क में हैं। केंद्र सरकार हमारी मदद भी कर रही है।
ऑक्सीजन का केंद्र सरकार ने हमारा आवंटन कर दिया सात सौ इक्यावन मीट्रिक टन का। ये आज की खबर है। बाकी हमारे पास डेढ़ सौ से ऊपर मीट्रिक टन का कई प्रदेश में और प्रदेश से बाहर में जहां हम लोग ने बात किया है और जहां भी हमारे प्लांट्स हैं वहां पर टैंकर्स हमारे लग गए हैं, पुलिस भी लग गई है और उन टैंकर्स को लेके अब वो ऑक्सीजन लेके आज रात तक आने की संभावना है।
अगर अभी भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को चिंता नहीं हुई कि झांसी में क्या हो रहा है, आगरा में क्या हो रहा है, कानपुर में क्या हो रहा है, कानपुर देहात में क्या हो रहा है, क्या हो रहा है रायबरेली के हॉस्पिटल में, क्या हो रहा है गोरखपुर जनपद में, क्या हो रहा है प्रदेश की राजधानी में, अगर इससे बेफिक्र रहे हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री कि गाजियाबाद में फुटपाथ पे लोगों की लाश चलाई जा रही है, तो आने वाले दिनों में गांव-गांव में ये हालत पैदा होगी।
वोटिंग हो रही है उत्तर प्रदेश के अंदर में, वेस्ट बंगाल के अंदर में भारतीय जनता पार्टी रैलियां कर रही है, वहां पे भीड़ आ रही है। कमाल है भाई, आपको सत्ता से इतना प्यार हो गया भारतीय जनता पार्टी को, जनता से कोई लेना देना नहीं। इससे ज्यादा शर्म की बात किसी पार्टी के लिए और किसी भी सरकार के लिए हो सकती है क्या कि लोगों की मौतें हो रही हो और सरकार यहां चुनाव कराने में व्यस्त हो।
आज की डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ नेहा शालिनी दुआ बीजेपी से हैं, डॉक्टर वैभव खन्ना, डॉक्टर अनूप अग्रवाल, जूही सिंह समाजवादी पार्टी से हैं और कोरोना मामलों के एक्सपर्ट और बहुत ही जाने माने चिकित्सक Dr Surya Kant भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं और उमा शंकर पांडे कांग्रेस से हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का इस आपातकाल में, इस विपदा में, इस विपत्ति में अपना अपना कीमती वक्त निकालने के लिए। नेहा शालिनी दुआ जी, हालात इतने खराब हो गए, उत्तर प्रदेश की सरकार को अंदाजा तक नहीं था, आप तैयारी तक नहीं कर पाए कि अपने नागरिकों की जान बचा सकें। आज हाईकोर्ट के आर्डर के बाद तो स्पष्ट हो गया।
नहीं, देखिए हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है वो ये नहीं कहा कि आप, उन्होंने लॉकडाउन लगाने की सलाह दी है। आप देखिए, इस वक्त मैं सबसे अपील करूँगी कि इस वक्त राजनीति कोरोना पे करना बहुत ही दुखद है। जो भी विपक्ष पार्टी इस पे राजनीति कर रही है, शर्म उनको आनी चाहिए कि ऐसे टाइम में अगर आप मदद नहीं कर सकते तो एटलीस्ट राजनीति ना करें। उसके लिए मैं आपको उदाहरण देती हूँ, दिल्ली में पच्चीस हजार केस डेली के आ रहे हैं, लेकिन भाजपा के किसी भी कार्यकर्ता ने राजनीति ना करते हुए भाजपा के कार्यकर्ता काम में जुटे हैं और दिल्ली प्रदेश में आम आदमी पार्टी की मदद कर रहे हैं। एमसीडी के हॉस्पिटल्स खोल दिए गए हैं कि आपको बेड की व्यवस्था करने के लिए, और तो और डीआरडीओ को सेंटर बना दिया है, कोविड सेंटर सेंटर गवर्नमेंट ने बना दिया है, बीपीटीपी को कोविड सेंटर बना दिया है। तो इस वक्त हम जबकि दिल्ली में विपक्ष में बैठे हैं, लेकिन फिर भी हम राजनीति नहीं कर रहे। हमने ये सारे काम किए हैं, काम करके दिखाया कि दिल्ली की जनता का दिल जीते हम। अगर हम भी बातें बना सकते थे कि केजरीवाल फेल हो गए हैं, फ्लॉप हो गए हैं, वो कर क्या रहे हैं, केंद्र से मदद मांगते हैं, हमेशा अपने हाथ खड़े कर देते हैं, जब भी कोविड के केस बढ़ते हैं हाथ खड़े करके बैठ जाते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, केंद्र की मदद चाहिए, केंद्र की मदद कर चाहिए, और केंद्र हमेशा मदद करता है। तो लेकिन हम भाजपा के कार्यकर्ताओं ने ऐसा नहीं सोचा, दिल्ली भाजपा ने पूरी मदद करी। यही हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यूपी के लोग भी, यूपी में भी जो विपक्ष पार्टियां बैठी हैं, कि इस वक्त जो सांसद के आपने मुझे बयान दिखाए, आम आदमी पार्टी के सांसद यहाँ कुछ कहते हैं, यूपी में बैठ के कुछ कहते हैं, और दिल्ली में बैठ के उनके मुख्यमंत्री ही मदद मांग रहे हैं। तो ये तो दोहरी मानसिकता हो गई ना। इस वक्त सबको मिलके साथ चलना चाहिए और राजनीति नहीं करनी चाहिए, ये सबसे बड़ी अपील है। अब मैं ये कहूंगी कि पहले लोग कहते थे कि 18 वर्ष की आयु के लोगों को कोविड की वैक्सीनेशन शुरू कर देनी चाहिए। 1 मई से आपको जान के खुशी होगी कि 1 मई से 18 वर्ष के सभी वर्ग के लोगों को वैक्सीनेशन के लिए परमिशन जो है माननीय प्रधानमंत्री जी की ओर से ये ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि हर जिले में, हर राज्य में जो है 18 वर्ष की आयु से लोगों को शुरू कर दी जाए, सबको वैक्सीनेशन दी जाए। फिर कहा गया जी रेमडेसिविर वैक्सीन जो दवाई है उसके निर्यात पे रोक लगाई जाए।
जी।
हमने उसी वक्त फटाफट केंद्रीय हमारे जो गृह मंत्री जी हैं माननीय अमित शाह जी, उन्होंने बैठक करी और उसमें इसके निर्यात पे रोक लगा दी गई। और रोक लगाने के बाद ये कहा गया कि इसका 3 गुना जो है प्रोडक्शन इंडिया में होना चाहिए ताकि इसकी जो ब्लैक मार्केटिंग है उसे रोका जा सके और जो भी ये कमी जहां जहां जिन जिन राज्यों में इस इसकी दवाई की कमी आ रही है वो कमाई, कमी नहीं हो।
जी। कंक्लूड करें। जी।
तो मेरा कहने का यही मतलब है कि जहां केंद्र सरकार हर संभव कदम उठा रही है, जहां लॉकडाउन की जरूरत है ये सभी राज्य के मुख्यमंत्रियों से कह दिया गया है।
जूही सिंह समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता। Thank you नेहा जी, शुक्रिया आपका। जी धन्यवाद। जूही सिंह जी, उत्तर प्रदेश के हालात आपसे छिपे नहीं हैं, आप लगातार यूपी के हालात देख रही हैं। आज हाईकोर्ट का भी आदेश आपने पढ़ा, इस कदर लापरवाही कैसे हुई? सरकार को अंदाजा नहीं था या फिर वाकई ये समस्या बहुत भयानक तरीके से अटैक की?
ब्रजेश जी, आपके माध्यम से योगेश प्रवीण जी, तविशी श्रीवास्तव जी, जे के मिश्रा जी, हमारे जो अनेक बहन भाई जो संसाधनों की व्यवस्था न होने के कारण या दुर्व्यवस्था के कारण मौत के मुंह में चले गए, उनको श्रद्धांजलि मैं देती हूँ। आप बार बार लिख रहे थे कि सीएमओ की चिट्ठी जरूरी है, रेफरल। भारतीय जनता पार्टी के किसी व्यक्ति ने उसी का फैक्ट चेक कर दिया कि ऐसा रेफरल जरूरी नहीं है, आपको ही झूठ बना दिया। तो पहले तो सच्चाई को समझे भारतीय जनता पार्टी, सरकार से ज्यादा संसाधन
नहीं, ये फर्जीवाड़ा उत्तर प्रदेश के सूचना विभाग ने किया था। सरकार खुद उत्तर प्रदेश के मरीजों को गुमराह कर रही थी और ये फर्जी फैक्ट चेक चेक उत्तर प्रदेश के सरकार के सूचना विभाग ने फर्जी फैक्ट चेक किया था।
जी
वो खुद फर्जी काम कर रहे हैं।
कितनी कितनी दुखद बात है ब्रजेश जी, आप तो किसी को इलाज ही करवाने की कोशिश कर रहे थे, फैक्ट्स लाने की कोशिश कर रहे थे। सरकार से ज्यादा संसाधन किसी के पास होते नहीं हैं। आज उत्तर प्रदेश में ना बेड है, ना ऑक्सीजन है, ना मरने की सुविधा है, ना जीने की सुविधा है। 18 वर्ष से अधिक जो वैक्सीन की बात आप कर रही हैं, उसमें भी एक बहुत बड़ा कैच है जो उत्तर प्रदेश सरकार को ही हैंडल करना पड़ेगा। Dr.Surya Kant ने ही पिछली बार कहा था कि इस तरह का टीका पेमेंट के से खोल दिया जाए। अब राज्य सरकारें इनको अक्वायर करेंगी और वो लगवा सकती है, केंद्र सरकार की वैक्सीनेशन का पार्ट नहीं है। क्या हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग इतनी है अभी कि, कि राज्य सरकार इन टीकों को डायरेक्ट खरीदे मार्केट से?
जी
अगर नहीं है तो अभी कर लें, अभी भी समय है और सबको टीका अवश्य लगवाएं। ऑक्सीजन की कमी कैसे हो गई? आज जनता घेराव कर रही है, जगह जगह स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों का लोग फोन नहीं उठा रहे हैं, जिनके ऊपर हम जिम्मेदारी डाल रहे हैं, जो निचले अफसर हैं, सीएमओ बाराबंकी रो रहे हैं, बाकी सीएमओ फोन नहीं उठा रहे हैं क्योंकि उनके पास बेड है ही नहीं। हमारे बहुत बड़े-बड़े अस्पतालों में बड़े-बड़े स्टारों को बेड मिल जाता है और एक ऑर्डिनरी व्यक्ति को बेड नहीं मिलता है।
जी, thank you madam,
तो इसके लिए थोड़ा सा तो संवेदनशील हो, हर व्यक्ति आपका नागरिक है और उसको आप बेसिक मेडिकल सुविधा नहीं उपलब्ध करा पा रहे हैं।
okay, शुक्रिया आपका, धन्यवाद। डॉक्टर उमाशंकर पांडे खुद डॉक्टर भी हैं और कांग्रेस के प्रवक्ता भी हैं। डॉक्टर उमाशंकर पांडे, आप तो कुछ डॉक्टर भी हैं, लोगों की मदद भी काफ़ी कर रहे हैं, मैं आपको सोशल मीडिया पे देख भी रहा था।
जी।
कैसे हालात हैं उत्तर प्रदेश के?
देखिए ब्रजेश जी, हम लोग लगातार इस बात पे चर्चा कर रहे हैं और आपको बधाई कि आपने कोरोना के समय से अब तक लगातार लोगों को की जान बचाने का मुहिम छेड़ रखा है, लेकिन आपके इतना दिखाने के बावजूद अभी भी सरकार जग नहीं रही है, लोग मर रहे हैं और सबसे ज़्यादा मरने की जो पीड़ा है वो अगर भारतीय जनता पार्टी के लोग एक बार देख लेते कि उनके घर के लोग जब कार के बाहर खड़े होते हैं और कार में उनके घर का बुजुर्ग एक-एक ऑक्सीजन की बूंद के लिए तड़पता हुआ अपनी अंतिम सांस उसी कार में बैठे-बैठे ले रहा है, तो मुझे लगता है कि थोड़ी शर्मिंदगी भारतीय जनता पार्टी के चेहरे पर आएगा। अभी भाजपा की साथी कह रही थी कि हम दिल जीतना चाहते हैं। बहन जी, दिल तो आप बाद में जीतेंगी, पहले तो लोग मर जा रहे हैं, ना बॉडी बचेगी ना दिल बचेगी तो जीतेंगी क्या आप? पहला मुहिम तो उनको बचाने का किया जाना
कहा कि हम दिल
नहीं,
चाहिए।
जीतना चाहते हैं, हम उनके
प्लीज do not interrupt, एक
और
साथ खड़े हैं, बस
दूसरे को इंटरप्ट
सुन लीजिए,
मैंने ये कहा था।
पहले राउंड में मत करिए प्लीज।
देखिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, इस पीड़ा, इस व्यथा को सुन लीजिए जिस स्थिति में
हम्म
शब्दों का गलत उपयोग
देश गुजर रहा
डॉक्टर
नहीं करे ना।
है।
उमाशंकर बोलेंगे सिर्फ़, जी।
भारतीय जनता पार्टी, मुख्यमंत्री जी की चिंता समझ लीजिए ब्रजेश जी क्या है, अपने लिए बेड आरक्षित करा रहे हैं। संत हैं, संत की इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा होती है। आयुर्वेद में तमाम चीजें वर्णित हैं, योगा प्राणायाम सब संत लोग करते हैं, और मुख्यमंत्री जी तो सुबह चार बजे उठ के करते थे, उनका इम्यून सिस्टम तो बहुत मजबूत होना चाहिए था, लेकिन उनको भी कोरोना हो गया। और यह भाजपा के तमाम साथी कह रहे हैं लापरवाही से कोरोना हो रहा है, तो मुख्यमंत्री जी ने कौन सी लापरवाही की वो बता दें। क्या वेस्ट बंगाल की लापरवाही स्वीकार करेंगे क्या? उस प्र, उस प्रधानमंत्री के बारे में ब्रजेश जी आप समझ लीजिए, जो बंगाल में दोनों हाथ फैला के आज भी कह रहा, मैं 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 उन्हीं की बात कर रहा हूं कि भीड़ देख के वो गदगद हो रहे हैं, अपने लिए बेड आरक्षित कर रहे हैं।
मैडम, मैं टाइम दूँगा, आप इत्मीनान से अपनी बात रखिएगा। जी। मैं आपसे उत्तर प्रदेश के हालात के बारे में उमाशंकर जी पूछ रहा हूँ। राजनीति फिर किसी दिन हो जाएगी।
और सबसे वो यूपी की बात कर रहा हूं, सबसे बड़ी संवेदनहीनता आप समझ लीजिए कि सबसे बड़ा दारोमदार KGMU पर है पूरे प्रदेश का, और KGMU के वाइस चांसलर कहां है?
यूपी के हालात बताओ मुझे।
सभी चिकित्सकों की छुट्टियां रद्द कर दी गई, फिर वाइस चांसलर कहां चले गए? ये भाजपा की प्रवक्ता बताएंगी क्या? और स्वयं योगी जी कहां है? मैं भाजपा के प्रवक्ता से पूछ रहा हूं कि वो एसजीपीजीआई गए, उनका एसपीओ2 लेवल क्या था, वो भाजपा की प्रवक्ता बताएं। मुख्यमंत्री जी का मेडिकल हेल्थ बुलेटिन क्यों नहीं जारी किया जा रहा है? उनके लिए बेड आरक्षित हो रहा है, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन लेकिन उत्तर प्रदेश का आम नागरिक क्यों मर रहा है?
आम आदमी को कुछ सुविधा मिल रही है?
ऑक्सीजन का सिलेंडर आठ आठ दस दस गुना रेट पर ब्लैक मार्केटिंग में मिल रहा है। रेमडेसिविर से लेके आइवरमेक्टिन से लेके डॉक्सीसाइक्लिन तक,
उमाशंकर जी, आप आप बहुत बोले, सवालों की
मैडम, एक सेकंड रुक जाओ, उनको कंप्लीट कर
डॉक्सीसाइक्लिन तक अब तो लोगों
आपने झड़ी लगा दी,
लेने तो मैं दूँगा टाइम आपको।
को सही रेट पे नहीं मिल रहा है।
जवाब भी सुन लीजिए।
और यहां मरने के बाद,
आपको दूँगा टाइम, पर्याप्त दूँगा।
नहीं, आप जवाब भी सुन लीजिए, आपने तो दस क्वेश्चन इकट्ठे कर दिए हैं।
यहां से मरने के बाद वो शमशान घाट पहुंच रहे हैं, वहां भी उनका शोषण हो रहा है।
आप आप कांग्रेस से प्रॉब्लम ये है कि कांग्रेस राजनीति कहीं नहीं छोड़ती।
आज हाई कोर्ट ने ब्रजेश जी जो तमाचा सरकार के ऊपर मारा है, मुझे लगता है अब भी अगर
मैंने पहले ही सबसे रिक्वेस्ट की थी कि इस
Thank you
ये लोग चेत जाए
बार आप राजनीति छोड़
thank you doctor Vaibhav Khanna
तो कुछ अच्छा होगा।
दीजिए और
thank you
लेकिन
बताइए कहाँ
शुक्रिया आपका।
लेकिन ब्रजेश जी मैं ब्रजेश जी मैं एक बात कहना चाहता हूं,
सरकार क्या नहीं कर रही है।
दस सेकंड आपके पास है doctor Umashankar only ten second.
मैं मैं लास्ट बात कह रहा हूं। ऑक्सीजन की ब्लैक मार्केटिंग है, दवाइयों की ब्लैक मार्केटिंग है, शमशान घाट पर भ्रष्टाचार और शोषण हो रहा है। ऐसे में योगी जी किस मुंह से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हुए हैं? या तो इनको इस्तीफा दे देना चाहिए, या तो गवर्नर को और राष्ट्रपति को ऐसे मुख्यमंत्री को तत्काल बर्खास्त कर देना चाहिए।
Thank you okay doctor Vaibhav Khanna thank you.
नैतिकता, मौलिकता और संत के आधार पर भी योगी जी की
मैंने आपको पर्याप्त समय दिया, अब आप
हमने हमने तो दिल्ली
नैतिकता नहीं अब
शांत हो जाएँ।
में साथ
पद पर बने रहने की।
ओके डॉक्टर वैभव खन्ना, सिर्फ़ डॉक्टर वैभव खन्ना बोलेंगे।
खड़े हुए हैं।
Thank you doctor Vaibhav Khanna, हालात क्या हैं उत्तर प्रदेश के, लखनऊ के? आपसे कुछ छिपा नहीं है। स्थितियाँ हमारे और आपके नियंत्रण के बाहर हैं। यहाँ तक कि सरकार के नियंत्रण में भी स्थितियाँ नहीं रह गई हैं। आप क्या मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, सरकार को सजेस्ट कर सकते हैं, जनता को सजेस्ट कर सकते हैं कि इस आपातकाल में हम क्या करें, क्या होना चाहिए जिससे लोगों को राहत मिले?
देखिए ब्रजेश जी, पहले तो आप बधाई के पात्र हैं कि बहुत एफर्ट से कुछ चीज़ें पॉजिटिव हुई हैं। आज आदेश आया है कि मोर देन 90 अस्पताल और प्राइवेट के कोविड हो गए हैं। अभी शायद हेल्थ सिटी को नहीं किया है उन्होंने, लेकिन कुछ और हो गए हैं। मेरे हिसाब से जो 50 बेड से ऊपर अस्पताल हैं, सबको कोविड कर देना चाहिए, जो आज के हालात हैं। जितने हो गए अच्छी बात है। और एक चीज़ और हो गई है, और डायरेक्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट अस्पताल हो गया है। इसका मतलब ये हो गया कि आपको कोविड कमांड नहीं जाना है, अस्पताल जाना है। हाँ, अस्पताल को इन्फॉर्म करना है कोविड कमांड को डेली इतने मरीज आ गए हैं जो हम लोग डिमांड कर रहे थे। ये पहला स्टेप हुआ है। आज मैं माननीय मंत्री से भी मिला था। देखिए, अनाउंस करने में और ग्राउंड पर बड़ा फर्क होता है। अनाउंस किया हमने पाँच दिन पहले केजीएमसी, आज तक गांधी वार्ड शुरू नहीं हो पाया है। मैंने इंक्वायर किया, मैंने कोशिश की शंकरवार साहब से मिलने की, बात करने की, उनसे नहीं हो पाई। मालूम पड़ा अभी गांधी वार्ड में और टाइम लगेगा। गांधी वार्ड में वॉर फुटिंग पे अगर काम होना चाहिए तो मेरे हिसाब से दो दिन के अंदर वो वार्ड शुरू होने जाना चाहिए था।
डॉक्टर वैभव खन्ना जी, मैं आपको चुनौती के साथ और पूरे ज़िम्मेदारी के साथ ये चुनौती देता हूँ।
ये वॉर है, वॉर में एक हफ्ता नहीं लगता है।
साढ़े चार हज़ार बेड का हॉस्पिटल है KGMU, एशिया का सबसे बड़ा, और आज की डेट में वहाँ पर 500 बेड भी अवेलेबल नहीं है कोविड वार्ड के लिए। कोविड के लिए 500 तक आपकी आईसीयू तक तैयार नहीं है सर।
आप ठीक कह रहे हैं, आप ठीक कह रहे हैं। मतलब मैंने सिर्फ इतना कहा कि जो गांधी वार्ड रेडी है, सूर्यकांत साहब यहाँ बैठे हैं, बताएँगे, उसमें एक हफ्ता क्यों? मेरा मानना ये है, मैंने दूसरा मंत्री जी रिक्वेस्ट करी है, जो हेल्थ वर्कर वहां काम कर रहे हैं उस पीरियड में उनका मानदेय डबल कर दिया जाए। हमने अपने अस्पताल में यही किया है, उनका खाना फ्री कर दिया है। देखिए, आपको उनके लिए एफर्ट्स करने पड़ेंगे। थर्ड मेरी डिमांड ये है कि जो वर्कर्स काम कर रहे हैं और वाई the way कोई कैजुअलिटी होती है तो सरकार को पचास, पचहत्तर, एक करोड़, दो करोड़, पांच करोड़ के पैकेज अनाउंस करें।
जी।
अगर कुछ होता है तो सरकार उनके साथ खड़ी है, उनकी फैमिली के साथ खड़ी है। उससे क्या होगा, एक पैरामेडिक में, एक एलोपैथिक में, एक एमबीबीएस में, एक एमजी, एमएस में, एमडी में और एक एमसीएच या डीएम में एक कॉन्फिडेंस आएगा कि गवर्नमेंट इज विद यू. ये पहली बात हो गई। इसी तरीके से एसजीपीजीआई ले लीजिए। एसजीपीजीआई में लिवर ट्रांसप्लांट सेंटर खाली पड़ा है, उसको क्यों नहीं कन्वर्ट करते हैं आप पहली फेज में? और तुरंत नेक्स्ट फेज में जो पीएम योजना से बना है, पूरा पूरा एक नया बिल्डिंग बनी है, उसको ले लीजिए। हर जगह बहुत आईसीयू बेड्स हैं। देखिए, डीआरडीओ का अस्पताल बनाना अनाउंसमेंट है। जब हम केजीएमसी को लगा एक हफ्ता लगा बनाने में, तो डीआरडीओ का अनाउंस करना, गोल्डन ब्लॉसम को लेना और चलाना, चलाना अस्पताल बिल्डिंग से नहीं होता है। अस्पताल में चाहिए पैरामेडिक्स चाहिए, डॉक्टर्स चाहिए, वो कहाँ से आएंगे? आर्मी के कितने दे देंगे आप, कितना कहाँ से आ जाएंगे?
बिल्कुल।
तो मेरा अपना मानना यह है कि ग्राउंड वर्क पे काम करना है, सिर्फ अनाउंसमेंट से काम नहीं बनेगा।
कहाँ कितनी बेड खाली पड़ी है, कहाँ किसके पास कितने आईसीयू हैं, ये आपको कैसे इतना पता रहता है?
<laughs> नहीं, देखिए हम लोग इसी फ़ील्ड में हैं, हमको इंटरेस्ट है, पब्लिक के लिए इंटरेस्ट है। मुझे लगता है प्रदेश में अगर मेरा कंट्रीब्यूशन एक परसेंट भी हो जाए तो मैं अपने को भाग्यशाली समझूँगा। सरकार से मेरा हमने क्या अनुरोध किया है, हर अस्पताल को ऑर्डर कर दो। होता है हमारे बहुत साथी लोग घबराए हुए हों, वो काम ना करें। जब सरकार का आदेश आ जाएगा कि तुम्हें काम करना है वैभव खन्ना, तो वैभव खन्ना ट्वेंटी फोर काम करेंगे। सरकार का आदेश आना है तो हम लोग फोर्स हो जाएँगे काम करने के लिए।
करेक्ट बात। यही मोटिवेशन और यही पॉजिटिविटी की हमें आवश्यकता है।
फिर को
और टीम इलेवन का कोई मेंबर या यूपी सरकार का कोई अधिकारी डिबेट देख रहा हो तो डॉक्टर वैभव खन्ना के सुझाव का आप पालन करें, हो सकता है कि आप लखनऊ के लोगों की मदद कर सकें।
हर आदमी आप जैसा, हम लोग जैसा,
डॉक्टर अनूप अग्रवाल हैं और सबसे लास्ट में जो सबसे प्रतीक्षित हैं
सलाह नहीं लेंगे।
अगर कुछ लोग बच जाएँ।
उनसे पास हम चलेंगे। डॉक्टर अनूप अग्रवाल जी हाँ प्लीज प्लीज डॉक्टर वैभव खन्ना, yes please.
एक चीज और कहनी है, एक चीज और कहनी है, हर घर, एक सेकंड, एक बात, एक बात कहनी है, हर घर तक कोरोना पहुँच चुका है, हर फैमिली में कोरोना है। आज हमारी बिल्डिंग में हर घर में कोरोना है एंड I am helpless, मेरे पास कि हम सपोर्ट कर सकें। तो मैं फिर कह रहा हूं, वार फुटिंग पे डॉक्टर लोग भूल जाएं, उनको अस्पताल बेड बढ़ाने हैं, बढ़ाने हैं, बढ़ाने हैं, इतना मेरा अनुरोध है।
और डॉक्टर अनूप अग्रवाल, क्या हालात हैं लखनऊ के? आप तो आ, कल भी बता रहे थे और आज भी काफ़ी स्ट्रेस में थे आप, काफ़ी तनाव, दबाव और तकलीफ में थे। आ, क्या हालात हैं लखनऊ के, थोड़ा बताना चाहेंगे आप?
मेरे ख्याल से बताने के लिए हालात कुछ बचा नहीं है। सब लोग देख रहे हैं, जैसा डॉक्टर वैभव खन्ना ने भी अभी बताया, हर घर में कोरोना है और हर परिवार का एक संबंधित इस हालत में है कि वो एडमिशन कराना चाहता है, नहीं करा पा रहा है। दो तीन बातें आपको बताना चाहता हूं। जो आदेश आज छियानबे अस्पतालों को लेकर आया है, उसमें जो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है अस्पताल को बनाया गया है, लेकिन रेफरल सिस्टम अभी भी खत्म नहीं किया गया है, वो अभी भी बरकरार है। दूसरी सबसे बड़ी भी प्रॉब्लम है, आज भी दिन में मेरे पास तीन अस्पतालों के मैसेज आए हैं। एक का Facebook पर भी मैसेज था कि शाम को चार बजे मेरे पास ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी, मेरे अस्पताल में बारह मरीज हैं जो ऑक्सीजन पर हैं, प्लीज ऑक्सीजन के लिए मदद करें, कोई मदद करने के लिए नहीं है। दूसरे अस्पताल का फोन आया कि बॉस चार बजे तक मेरे यहाँ भी सिलेंडर खत्म हो जाएंगे। हम सिर्फ बेड क्रिएट कर रहे हैं, क्या उसके पास paramedical staff, doctor, physician, oxygen, दवाई, ये सब कुछ भी उपलब्ध नहीं है। मैं फिर से बता रहा हूं कि जो सत्रह अस्पताल पहले बनाए गए थे उनको भी आज ऑक्सीजन सुचारू रूप से नहीं मिल रही है। भले सरकार ने इन छियानबे अस्पतालों को दे दिया है, लेकिन ऑक्सीजन नहीं होगी तो इस बात से कोई फर्क नहीं कि मरीज अपनी कार में, एम्बुलेंस में, सड़क पर, घर पर या अस्पताल में आके लेट के उसके बाद मौत को जा रहा है।
तो हमारा सारा स्ट्रेस ऑक्सीजन की उपलब्धता, लगातार उपलब्धता पर होनी चाहिए। और मुझे कहते हुए अफसोस हो रहा है कि सरकार की तरफ से प्राइवेट अस्पताल को इस संबंध में कोई भी सहयोग नहीं मिल रहा है। किसी भी प्राइवेट अस्पताल को मैं नहीं समझता हूं इस बात का डर है कि आज हम अपनी सेवा नहीं देना चाहते हैं। सब लोग देना चाहते हैं, सारे डॉक्टर्स सहनशील हैं और बहुत इमोशनल हैं, सब देख रहे हैं कि हमारे देश, हमारे प्रदेश, हमारे लखनऊ के क्या हालत है। लेकिन जब सपोर्ट सिस्टम ही नहीं होगा तो काम कैसे करेंगे?
करेक्ट बात है, बिल्कुल ठीक
तो इस बात को ध्यान देने की जरूरत, ना रेफरल सिस्टम अभी बंद हुआ, ना ऑक्सीजन की सप्लाई सुचारू रूप से है, और ना जितने भी नंबर है, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा अधिकारियों का, लेकिन वन टू ऑल आज भी चार अधिकारी सीएमओ के ऊपर बैठाए गए हैं, उन चारों अधिकारियों में से किसी का भी फोन नहीं उठ रहा है।
है। हमारे रिपोर्टर भी यही कंप्लेन कर रहे हैं डॉक्टर अग्रवाल कि उन चारों की तलाश में आज हमारे रिपोर्टर सुबह से भटक रहे हैं।
ये जमीनी हकीकत है।
ये चारों महानुभाव कहाँ हैं, कहाँ मिलेंगे किसी को नहीं पता।
मुख्यमंत्री जी की भी तलाश ज़रूरी है।
एक सेकंड भाई, doctor Uma Shankar please cooperate. Yes doctor Agarwal go ahead.
तो अब, तो अब ये मैं फिर से कह रहा हूं, रेफरल सिस्टम बंद करिए, फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट अस्पताल को बनाइए, उसको दीजिए कि वो जैसे ही भर्ती करे कमांड सेंटर को इन्फॉर्म कर दे। आप 10, 20, 50 जितने भी अस्पताल को कर रहे हैं, सब अस्पताल रेडी हैं, प्लीज उनको लगातार सुचारू रूप से ऑक्सीजन की सुविधा मुहैया कराइए, कैसे भी कराइए, ये मेरे बस में नहीं है, आज मेरे हाथ के कंट्रोल के बाहर है, सिर्फ सरकार ही उपलब्ध करा सकती है।
जी जी जी, thank you, thank you, all right. मेरे साथ Dr Surya Kant मौजूद हैं, बहुत ढेर सारे लोग इनको सुनने के लिए आज जमा हैं जो सुनना भी चाहते हैं। Dr Surya Kant, बहुत शुक्रिया आपका। आप मुझे बताइए सर कि इस वक्त एक तो हालात क्या हैं, किस तरह के पेशेंट आ रहे हैं, उन पेशेंट्स को किस तरह की समस्या है, ब्रीदिंग से लेकर आईसीयू तक किस प्रकार की प्रॉब्लम वो फेस कर रहे हैं, और लोगों को कोरोना से बचने के लिए और जिनको कोरोना हो गया है वो क्या उपाय करें जिससे उनकी जान बचे।
देखिए ब्रजेश जी, इन सब क्वेश्चंस के मैं एक एक करके जवाब देता हूं, लेकिन एक बात तो है, पता नहीं आपके इस चैनल की और व्यक्तिगत रूप से आपकी, ये कौन सा इंडक्शन इफेक्ट जाता है, इंपैक्ट जाता है कि इधर आप डिबेट करते हैं और उधर डिसीजन हो जाता है।
जी, उसके लिए मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ, विशेष तौर पर आपका, डॉक्टर वैभव खन्ना का, अग्रवाल जी का।
आपने नहीं नहीं देखिए जी देखिए
मेरे पास तो शानदार पैनल है चिकित्सकों का, और सरकार के पास आईएएस अफसरों का पैनल है, मैं क्या करूं?
जी, <laughs> जी। <laughs> देखिए ब्रजेश जी, एक बार आपने डिबेट की कि जो वैक्सीन है वो एकदम सबको ओपन मार्केट में आ जानी चाहिए और सरकार ने मॉडर्ना, फाइजर उन सब की वैक्सीन खोल दी। पिछली बार हम लोग बात कर रहे थे कि भाई 18 से 45 साल वाले बाद इस बार पैंसठ प्रतिशत लोग जो हैं जो कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं वो इसी उम्र में हो रहे हैं, तो उनको प्रोटेक्शन जरूरी है।
जी।
और आज प्रधानमंत्री जी ने घोषणा कर दी कि 1 मई से 18 से 45 साल के बीच, मतलब 18 साल से ऊपर हर व्यक्ति जो एलिजिबल है वैक्सीनेशन का वो लगवा सकता है।
जी।
तो देखिए, एक बात तो मैं मान गया कि भाई भारत समाचार और ब्रजेश जी का इंपैक्ट बहुत, वो इंपैक्ट फैक्टर हम लोग जनरल में पढ़ते हैं किसका कितना इंपैक्ट फैक्टर है, तो आपका भाई इंपैक्ट फैक्टर बहुत बढ़िया होने की बहुत बहुत बधाई, नंबर एक बात।
जी।
दूसरी बात, Dr Surya Kant का कमिटमेंट है, पिछली बार मैंने कहा था मैंने सब चोले उतार दिए हैं, सिर्फ मेरा 24 करोड़ इस प्रदेश की जनता के साथ कमिटमेंट है कि जब भी मैं इस चैनल पे आऊंगा उनके लिए कुछ टिप्स देकर जाऊंगा। आज भी मैं कुछ अपने टिप्स साथ लाया हूं। मैं सोचता रहता हूं, सोचता रहता हूं कि अपने इन भारत समाचार के दर्शकों को, प्यारे दर्शकों को और उत्तर प्रदेश की जनता को मैं और कैसे घर बैठे और थोड़ा सा सुकून दे सकूं।
जी।
कहते हैं ना, लोहा लोहे को काटता है, तो कोरोना पॉजिटिव है तो आप अपना एटीट्यूड पॉजिटिव करिए, कोरोना हार जाएगा।
जी।
आज मैं लाया हूं ऑक्सीजन की समझना, समस्या से जूझने के लिए छोटे-छोटे से उपाय। देखिए, पिछली बार मैंने आपको बताया था कि अगर आपका केवल कुछ मत जानिए, अगर आप, मैंने जैसे पिछली बार कहा था घर में टीवी नहीं है, फ्रिज नहीं है, कोई चिंता की बात नहीं है तो उठा के फेंक दीजिए, एक पल्स ऑक्सीमीटर घर में रख लीजिए, कोरोना से लड़ना है तो। और अगर उस कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति का जो ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो चौरानवे से नीचे गिरता है तो आपको चिंता होनी चाहिए। चौरानवे से नीचे चिंता, चार से चौरानवे, चार से चिंता। नब्बे से नीचे गिरता है तो आप, नब्बे से नीचे गिरता है तो आप अस्पताल देखना शुरू करिए। अब मैंने कहा था कि अगर चौरानवे से ऊपर है तो बहुत सिंपल मेरा प्रोटोकॉल है, आपने धन्यवाद बहुत बड़े पैमाने पर उसको सर्कुलेट किया है।
जी। वो पहुंच चुका है लोगों तक। जी।
कम से कम 12-13 राज्यों से मुझे सूचना मिल गई है कि ब्रजेश जी की अनुकंपा से मेरे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल इतने राज्यों तक पहुंच गया है। दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, पता नहीं कहां कहां आपने पहुंचा दिया है।
जी।
और दूसरी बात है कि चौरानवे से ऊपर अगर आपका ऑक्सीजन है तो आइवरमेक्टिन और डॉक्सीसाइक्लिन का जो मैंने कॉम्बिनेशन प्रोटोकॉल बताया है कि आइवरमेक्टिन 12 मिलीग्राम रात को खाने के दो घंटे बाद, डॉक्सीसाइक्लिन 100 मिलीग्राम सुबह शाम पाँच दिन, बाकी vitamin B, C, D, zinc और स्टीम इनहेलेशन लेते रहिए और पीने वाली ज़्यादा चीज़ें पीते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, डांस करिए। और हाँ, एक बार जरूर मैंने कही आइसोलेशन में पेशेंट है लेकिन उसको अलोन मत छोड़िए। There is lot of difference between isolation and alone.
hmm.
उसको एकांतवास चाहिए, उसको, आ, उसको अकेलापन नहीं चाहिए। तो हो सके तो उसका कमरा खोल दीजिए, उसको डांस करके दिखाइए, गाना गा के सुनाइए, मिमिक्री करके दिखाइए, कुछ भी करवाइए, राजू श्रीवास्तव बन जाइए, कुछ भी कर दीजिए, नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं।
कमरा खोलने से कोई प्रॉब्लम तो नहीं? ओके।
उस समय उसका मास्क लगवा दीजिए बस।
ओके।
दूसरी बात दूसरी बात मैं आता हूं कि अब ये ऑक्सीजन मान लीजिए जाती है, मैं देखिए आपके सबको प्रशिक्षित कर देना चाह रहा हूं, कम से कम एमबीबीएस डॉक्टर तो आज मैं बना ही दूंगा जी।
हम्म करिए प्लीज़, बहुत ज़रूरी है। हम्म
तो चौरानवे के नीचे अगर ऑक्सीजन जाती है और नब्बे के बीच में है चौरानवे, तब आप क्या करें? कुछ मत करें, रोगी को उल्टा लिटा दीजिए। जैसे ही आप उल्टा लिटाएंगे तीन परसेंट पांच मिनट के अंदर ऑक्सीजन बढ़ जाएगी।
मतलब मरीज को पेट के बल लिटा दिया जाए, ओके,
पेट के बल लगा दीजिए, कुछ नहीं, पेट के बल लिटा दीजिए, तीन परसेंट पांच मिनट के अंदर तीन परसेंट। मैं विश्वास, मैंने आप, मैं कई डॉक्टरों पर प्रयोग किया है, डॉक्टर मरीज जो मेरे इन्फेक्टेड है, मैंने फोन किया, मैंने कहा ऑक्सीजन लेवल बताइए, और पांच मिनट के बाद मुझे उल्टा होके फिर बताइए।
और डीप ब्रीदिंग करनी है फिर उसके बाद।
और एक नहीं, बीसियों नहीं, सैकड़ों मेरे पास एग्जाम्पल हैं। डॉक्टर्स, अब भाई डॉक्टर से ज्यादा एविडेंस तो कौन क्रिएट कर सकता है। मैंने उनका कि अब बताइए, तो उन्होंने कहा नहीं 91 थी, अभी क्या है, अभी 94 हो गई, 95 हो गई। तो तीन परसेंट तो मिनिमम बढ़ती है।
ओके, यानी पेट के बल लेट के डीप ब्रीदिंग करनी है अगर ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा हो तो।
बस केवल पेट के भी लेट जाइए, आराम से सांस लीजिए, कोई कोई प्राणायाम करने की या डीप ब्रीदिंग की भी जरूरत नहीं है।
ओके, ठीक है।
केवल पॉस्चर से ही जो हमारे फेफड़े में कोलैप्स एल्वोलाई होते हैं वो खुल जाते हैं, केवल पॉस्चर चेंज करने से। तीन परसेंट ऐसे बढ़ गई। अब तीन चार परसेंट के बढ़ाने का और जुगाड़ कर देता हूं मैं आपके दर्शकों की जी।
हम्म हम्म
तो आज छह परसेंट ऑक्सीजन में देखे जा रहा हूं सिर्फ डिबेट डिबेट के माध्यम से। अब 94 के नीचे आइवरमेक्टिन डॉक्सीसाइक्लिन का जो कॉम्बिनेशन है वो 94 से ऊपर बहुत अच्छा काम करता है, कोई दवा की जरूरत नहीं, इसी कॉम्बिनेशन के आधार पर सब ठीक हो जाते हैं। अब 94 से गिरना शुरू किया तो डेक्सामिथासोन, मिथाइल प्रेडनिसोलोन या प्रेडनिसोलोन नाम की दवा आती है। डेक्सामिथासोन यूजली मैं इस्तेमाल करता हूं फोर मिलीग्राम दिन में तीन बार, अगर 60 किलो से वजन ज्यादा है तो 8 मिलीग्राम तीन बार। इसके इस्तेमाल करते ही तीन परसेंट और बढ़ जाती है, तो छह परसेंट का बोनस आपको घर बैठे मिल गया।
इन दवाओं के नाम कृपया दोहरा दें।
जी। स्टेरॉइड कहते हैं हम लोग, स्टेरॉइड एक हम लोग के डॉक्टरी भाषा में रामबाण दवाएं कही जाती हैं। हमारे तीन दो सहयोगी डॉक्टर बैठे हैं, वैभव खन्ना तो मेरे क्लास फेलो और दोस्त हैं, और ये छोटे भाई अनूप बैठे हैं। ये स्टेरॉइड नाम की दवाएं हम लोग इमरजेंसी मेडिसिन के रूप में इस्तेमाल करते हैं, रामबाण के रूप में इस्तेमाल करते हैं। डेक्सामिथासोन मेरा ड्रग ऑफ चॉइस है, और बहुत सारी जितनी स्टडीज हुई हैं पिछले साल भर के अंदर वो डेक्सामिथासोन पर हुई हैं। डेक्सामिथासोन थोड़ी अब Dr Surya Kant ने ज़्यादा लिखनी शुरू कर दी है, बतानी शुरू कर दी, पब्लिक भी अवेयर हो गई तो थोड़ा कम हो गई, शॉर्टेज हो गई है। तो मिथाइल प्रेडनिसोलोन या प्रेडनिसोलोन भी आती है, इसके इक्विवेलेंट मेडिकल स्टोर वाला कहे, मेडिकल स्टोर वाले को आप बताएंगे कि देखिए अगर आप चार मिलीग्राम वाली डेक्सामिथासोन है तो आप दे दीजिए मुझे, सुबह दोपहर शाम खाना है, नहीं खाना है तो प्रेडनिसोलोन की 20 मिलीग्राम की गोली एक रोज खानी है, या मिथाइल प्रेडनिसोलोन की गोली भी चार मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम खानी है।
ओके, उसको कैसे लिया जाए, कितनी बार लिया जा सकता? ओके।
तो मिथाइल प्रेडनिसोलोन, डेक्सामिथासोन चार मिलीग्राम तीन बार खाना है, अगर प्रेडनिसोलोन मिल रही है ट्वेंटी मिलीग्राम की एक गोली खानी है।
ओके, आपका कहने का मतलब है कि ऑक्सीजन लेवल को चौरानवे के पार ही रखना है।
अब हाँ, अगर चौरानवे से नीचे जा रहा है और उल्टा लिटा भी दिया फिर भी चौरानवे से नीचे जा रहा है तो डेक्सामिथासोन ऐड कर दीजिए।
ओके, हम्म
दो उपाय मैंने बताए। अब तीसरा बहुत मैं बताने वाला हूं, और मैं पूरे भारत सरकार, दुनिया और पता नहीं किसकी गालियाँ खाने के लिए तैयार हो गया हूँ।
हम्म।
तो गालियाँ मुझे स्वीकार है, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ और गाली स्वीकार करने के पहले ही मैं डिस्क्लेमर देता हूँ कि मैं बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ जो बहुतों को पचेगी नहीं, बहुतों को रचेगी नहीं, बहुतों को बसेगी नहीं। रेमडेसिविर रामबाण नहीं है। कृपया रेमडेसिविर की कालाबाजारी बंद करिए। ये रेमडेसिविर रामबाण नहीं है।
ये क्या कह रहे हैं आप? What you are saying doctor साहब?
जी मैं बिल्कुल कह रहा हूँ और होशो हवास में कह रहा हूँ और एविडेंस बेस्ड के साथ कह रहा हूँ।
आप ये बात ज़िम्मेदारी से कह रहे हैं।
एक ट्रायल हुआ था। अब देखिए क्या हुआ कि सबसे पहले इस कोरोना वायरस के युद्ध में सबसे पहले हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन आई और जब से ट्रंप साहब ने कही hydroxychloroquine is working very well, और उसके बाद हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन इतनी हुई कि अमेरिका से बहुत डिमांड आई, हमारे देश ने खूब कमाई की, उनको बेची।
हम्म। उसमें तो बहुत लोग मारे गए थे जी।
लेकिन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन बाद में फ्लॉप दवा पाई गई और उसको बंद करना पड़ा। हमारे केजीएमसी के डॉक्टर्स ने प्रोफाइलेक्सिस के रूप में ली और 17 परसेंट, वन सेवन, सेवनटीन परसेंट को कोई ना कोई साइड इफेक्ट हो गए। हमें प्रोफाइलेक्सिस लेनी अपनी जूनियर डॉक्टर को, मैंने तो खैर ली नहीं तो मेरा तो शुरू से विश्वास नहीं था, आ, वो बंद कर दी। तब खेल शुरू हुआ आइवरमेक्टिन का। आइवरमेक्टिन की स्टोरी आप सब जानते ही हैं, आपने पिछली बार मुझे नाम ही डॉक्टर आइवरमेक्टिन कर दिया Dr.Surya Kant से।
हाँ जी।
तो आइवरमेक्टिन की सक्सेस स्टोरी
तो अगर रेमडेसिविर आपके मुताबिक गेम चेंजर नहीं है तो क्या गेम चेंजर है?
बिल्कुल गेम चेंजर नहीं है। मैं बताता हूं गेम चेंजर क्या है। रेमडेसिविर बिल्कुल गेम चेंजर नहीं है और मैं सबसे बड़े दुनिया के ट्रायल की बात कर रहा हूं जिसका रिजल्ट अक्टूबर में आया। हुआ क्या कि पिछले साल 2020 में जब हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन फ्लॉप हो गई तो उसके बाद रेमडेसिविर सीन में, सीन में आई और रेमडेसिविर मल्टीनेशनल कंपनीज बनाती थी।
ये तो बड़ी अद्भुत बात आपने बताई भाई।
इस दूरदर्शन, इस चैनल के माध्यम से मैं जितनी बात कह सकता हूं, जितनी मेरी मर्यादा सीमा मुझे बताने के लिए मैं स्वतंत्र हूं, उतनी बात मैं कह रहा हूं, उससे ज्यादा नहीं कह सकता। अकेले में पूछ लीजिएगा, मैं सब बता दूंगा। तो रेमडेसिविर आई, मल्टीनेशनल कंपनी थी, पांच हजार रुपए इंजेक्शन इसकी कीमत होती है। अभी भारत सरकार, प्रधानमंत्री जी को मैं धन्यवाद देता हूं कि कैपिंग करके उन्होंने साढ़े तीन हजार पे लाया है। लेकिन कैपिंग करने से फायदा क्या हुआ है, कालाबाजारी हो रही है। आगरा में मेरे एक दोस्त ने पचास हजार की रेमडेसिविर का इंजेक्शन लिया है।
डॉक्टर साहब आप तो खुशकिस्मत हैं, गोरखपुर में अस्सी हज़ार रुपए में मेरे एक दोस्त ने खरीदी है।
चलिए, मेरा दोस्त थोड़ा बार्गेनर अच्छा होगा ना, तो तो छह इंजेक्शन लगते हैं।
हम्म।
सोचिए आप नॉर्मल कीमत पांच हजार की ली जाए तो तीस हजार रुपए की थेरेपी पड़ती है नॉर्मल। अगर पचास हजार और अस्सी हजार में होगी तो कितने लाखों में कीमत पहुंच जाएगी।
ये तो आपने बड़ी मानवता पर मदद की कि ये रेमडेसिविर गेम चेंजर नहीं है।
जी जी बिल्कुल नहीं है। उस स्टडी की मैं बात कर रहा था जो कि अक्टूबर में आई।
जी जी।
उस स्टडी में क्या किया गया कि सीवियर मरीजों को जो वेंटिलेटर पे थे उनको एक ग्रुप को रेमडेसिविर दी गई, दूसरे को नहीं दी गई। स्टडी के दौरान पाया गया कि जिनको रेमडेसिविर दी जा रही है उनमें मौतें ज्यादा हो रही है। उन्होंने कहा भैया ट्रायल रोक दो, ट्रायल रोक दिया गया। विश्व स्वास्थ्य संगठन कहने को मजबूर हुआ कि हमें यह डायरेक्शन देना पड़ रहा है कि रेमडेसिविर सीरियस कोविड मरीज के लिए फायदेमंद नहीं है, उल्टा नुकसान करता है। तो कृपया जो आपके दर्शक हैं उनको तो मैं कालाबाजारी से बचा ही सकता हूं, आज मुझसे जिसने पूछा है, मैंने कहा कि गांधी ने एक समय जब ये कहा था अंग्रेजों से कि कह दो अंग्रेजों से मुझे अंग्रेजी नहीं आती है, आज Dr.Surya Kant कह रहे हैं कि मैं रेमडेसिविर नहीं लिखता हूं, ना पसंद करता हूं और ना ही ये रामबाण है।
थैंक यू, बहुत शुक्रिया,
गेम चेंजर है ऑक्सीजन और गेम चेंजर है स्टेरॉइड और गेम चेंजर है अर्ली डायग्नोसिस, गेम चेंजर है अर्ली ट्रीटमेंट। इसी को अपनाइए।
बहुत अद्भुत बात आपने कही, बहुत शुक्रिया आपका। और इसीलिए लोग आपके इतने दीवाने और फैन हैं। <laughs> नेहा शालिनी दुआ, दूसरी वेव से निपटने के लिए सरकार के पास कोई तैयारी क्यों नहीं थी?
नहीं ब्रजेश जी, ऐसा कहना कि बिल्कुल तैयारी नहीं थी, ऐसा नहीं है। और अभी जो डॉक्टर साहब बता रहे थे, मैं उनका, उनको ये कहूँगी जैसे उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को बुरा लगेगा या मैं ये शब्द बोलूँगा, हमें बिल्कुल बुरा नहीं लगा और अच्छी बात है, सच्चाई पता होनी चाहिए।
आपके लिए नहीं कहा मैंने, आप गलत समझ रही हैं।
जैसे मैंने आपको बताया कि रेमडेसिविर जो दवाई है उसका निर्यात जो है वो रोक दिया गया था और उसको मतलब यहाँ इंडिया में उसका निर्यात तीन गुना ज्यादा इसलिए किया गया कि काफी डॉक्टर्स ने उसे रिकमेंड किया। ठीक है, ये आपने बताया कि इसके ऊपर ऐसे भी है, लेकिन सिर्फ यही दवाई नहीं, यहाँ बैठे और डॉक्टर्स हैं उनको ज्यादा अच्छी तरह पता है, मेरे को इतना नहीं पता, लेकिन दो तीन और दवाइयां इसमें जो हैं वो काफी कारगर साबित हुई हैं, मुझे उनका नाम नहीं पता, लेकिन ये डॉक्टर्स ही यहाँ बता सकते हैं कि वो कौन सी दवाइयां हैं। तो सिर्फ इसी के ऊपर सिर्फ डिपेंड नहीं है, और भी जो दो चार दवाइयां हैं जिनसे इलाज किया जा रहा है।
जी
अब रही ऑक्सीजन सिलेंडर्स की बात, तो आज ही जो यूपी के स्वास्थ्य मंत्री हैं उन्होंने यही बताया है कि ऑक्सीजन सिलेंडर कल डॉक्टर हर्षवर्धन जो स्वास्थ्य मंत्री हैं कैबिनेट के, उन्होंने भी ये
कौन है ये? हाँ, अच्छा अच्छा,
एक
डिक्लेयर कर दिया कि जित पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सिलेंडर हैं और अब यूपी को दिए भी जा रहे हैं और यूपी को ये कहा जा रहा है कि आप वहीं पर ही अपना प्लांट भी लगाएं। देखिए, प्लांट लगने में थोड़े से दिन लगेंगे, ये हम मानते हैं, लेकिन उससे पहले जितनी भी पर्याप्त मात्रा में है वो यहां से आ, हर राज्य से रवाना कर दिया गया है यूपी के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर। तो अब जो है वो कमी नहीं होगी, उसके साथ साथ प्लांट भी लगने जा रहा है, तो मुझे लगता है कि
thank you,
जहाज से आ रहा है कि
thank you,
यूपी वालों को ऑक्सीजन की कमी बिल्कुल नहीं होगी।
कार्गो से?
तो इस पे जो राजनीति कर रहे हैं, अभी हमारे कांग्रेस के प्रवक्ता बोल रहे थे कि योगी आदित्यनाथ को कोरोना क्यों हो गया, क्या वो इंसान नहीं है?
okay,
मतलब मुझे इस सवाल सुन के बड़ी हैरानी हुई, क्या
नहीं, मैंने ये नहीं कहा मैडम।
एक सेकंड जवाब दे लेंगे।
वो इंसान नहीं है? वो मुख्यमंत्री बनने से पहले, वो मुख्यमंत्री बनने से पहले एक इंसान भी है भाई, और किसी को भी हो सकता है। तभी मैंने कहा कि इस पे राजनीति मत कीजिए, खड़े होके मदद कीजिए।
हम्म।
दिल्ली फ्लॉप हो गई, दिल्ली के सीएम फ्लॉप हो गए इस पे, लेकिन हमारे भाजपा के हर कार्यकर्ता और प्रदेश अध्यक्ष खड़े हुए हैं उनके साथ, उनकी मदद कर रहे हैं।
ओके, जूही सिंह समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता है। जूही सिंह जी, उत्तर प्रदेश में ऑक्सीजन की कमी, उत्तर प्रदेश में दवाओं की कमी, उत्तर प्रदेश में अस्पतालों की कमी, उत्तर प्रदेश में बेड्स की कमी, उत्तर प्रदेश में आईसीयू की कमी, और अब हाईकोर्ट में बात स्पष्ट हो चुकी है कि वीआईपी की जांच 12 घंटे के अंदर, वीआईपी का एडमिशन कुछ घंटों के भीतर, और जनता तीन तीन चार चार दिन सिर्फ टेस्ट के लिए इंतजार कर रही है।
जी। जी।
यह हाईकोर्ट का ऑब्जर्वेशन है।
ब्रजेश जी, ये कटु सच है और उत्तर प्रदेश तैयार नहीं था। ऑक्सीजन क्यों नहीं सप्लाई हो पा रही? कल पीयूष गोयल मंत्री हर्षवर्धन जी की आप बात करते हैं, पीयूष गोयल इस पे डिमांड एंड सप्लाई बता रहे थे कि आपको उतनी ऑक्सीजन लेनी चाहिए जितनी आपूर्ति हम कर सके। तो थोड़ा तो जिम्मेदार बनिए, राजनीति नहीं है। यहाँ पर सभी लोग अपने जान के लिए लड़ रहे हैं और लोगों को बचाने के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन इस समय यह कहना कि सहायता करिए, आप गलत कह रही हैं मैडम। इस समय केवल सरकार सहायता कर सकती है, क्योंकि सरकार के पास संसाधन होते हैं। सरकार बेड बनवा सकती है, सरकार ऑक्सीजन पहुंचवा सकती है, नए प्लांट तुरंत लगवा सकती है। आप कह रहे हैं करेंगे, कब करेंगे? जब और लोगों की मौत हो जाएगी। किल्लत आज है, लोग आज भटक रहे हैं, लोग रो रहे हैं, लोग मर रहे हैं। इसमें राजनीति की कोई बात नहीं है।
ऑक्सीजन के सिलेंडर्स आ चुके हैं और प्लांट लगने जा रहा है।
सरकार जिसकी है उसी को बचाना पड़ेगा। हमें क्या करना है?
प्लांट लगने में मैडम थोड़े से दिन लगते हैं।
योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हो या कोई भी मुख्यमंत्री हो, इंसान ही होगा ना। मैडम आप चुप रहिए, आप बिल्कुल यहाँ पर योगी आदित्यनाथ की बात ही नहीं हो रही है।
नहीं, प्लांट लगने में थोड़े से दिन लगते हैं, लेकिन ऑक्सीजन सिलेंडर आ चुके हैं।
उत्तर प्रदेश की जो उस कुर्सी पर बैठेगा उसकी ये जिम्मेदारी है, उसकी
अभी किसी इंसान को यूपी के प्रॉब्लम नहीं आएगी ऑक्सीजन की,
करेक्ट,
जिम्मेदारी है
ये हम
प्रेजेंट
कि वो लोगों
आश्वस्त करते हैं।
गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी होती है।
को बचाए। आपको चुना इसलिए जाता है, उसकी जिम्मेदारी है कि जो दस पंद्रह हजार रुपए रिश्वत लेकर आप लाशों को जलाने दे रहे हैं यहाँ पर, वो रिश्वत ना ली जाए।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, लेकिन विपक्ष को भी इसलिए नहीं बिठाया जाता कि वो सिर्फ कमियाँ निकाले, साथ खड़ा हो और ऐसी महामारी में मदद करे, ये हम उम्मीद रखते हैं विपक्ष से भी।
उसकी जिम्मेदारी है कि एम्बुलेंस समय पर पहुंचे। उसकी जिम्मेदारी है कि लोगों को बेड मिले। वेंटिलेटर का क्यों नहीं प्राविधान है? पीएम केयर्स क्या कर रहा है? तो मैडम बड़े बड़े सवाल हैं, इसमें मुंह गोल गोल मत घुमाइए, प्रश्नों के जवाब दीजिए।
बिल्कुल, बिल्कुल है, ऑक्सीजन सिलेंडर भेज दिए गए हैं। यूपी में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सिलेंडर आज भेज दिए गए हैं,
ये उत्तर प्रदेश है, आपको अगर कुर्सी पे बैठाता है तो सवाल भी पूछता है और जवाब आपको देना पड़ेगा। इसमें लोगों को क्यों आप कह रही हैं, क्यों ना बोले लोग?
पूछिए, बिल्कुल दे रहे हैं।
इसमें राजनीति कहाँ दिख रही है? हम अपना अधिकार मांग रहे हैं, आप दीजिए।
नहीं नहीं बोले, हम तो जवाब भी दे रहे हैं।
जी ब्रजेश जी,
Thank you, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
कौन कह रहे कि जवाब नहीं दे रहे? अभी तो मैं सारे
एक मुझे
नहीं
जवाब दे रही हूँ और आपको
लगता है, देखिए
आप नहीं दे रही हैं, आप झूठ बन
बोल रही हूँ कि
पॉलिटिकल चीजों का वक्त
रही हैं,
राजनीति मत कीजिए,
नहीं है।
मुझसे
लेकिन हम
Okay Uma,
जरूरत नहीं है।
आज जो है यूपी में सारे ऑक्सीजन सिलेंडर भेज
thank you, thank you, thank you, thank you.
करूंगी,
दिए
Doctor Uma Shankar
हजार
गए हैं और
Pandey,
बार करूंगी, डंके की चोट पर करूंगी।
कुछ दिनों में ऑक्सीजन के जो प्लांट है वो भी लगा दिए जाएंगे, ये आश्वस्त करते हैं हम आपको।
सरकार की तरफ से क्या लापरवाही हुई है और सरकार से क्या सवाल पूछे जाने चाहिए? उमा शंकर पांडे, गो अहेड।
देखिए ब्रजेश जी, सबसे पहले
नहीं, सारे सवाल पूछे जाने चाहिए, आप
आप कौन होती है
सबसे पहले तो चौ
सवाल पूछिए।
आश्वस्त करने वाली?
हाँ, केवल उमा शंकर बोलेंगे।
अरे बहन जी चुप रहिए।
हम्म।
24 करोड़ की आबादी वाले उत्तर प्रदेश में महज 4% लोगों का वैक्सीनेशन हो पाया है और जिस स्पीड से वैक्सीनेशन देश में शुरू हुआ था उसमें 38% की कमी सिर्फ इसलिए आ गई कि देश में वैक्सीन नहीं है। अगर वैक्सीन की कमी होने वाली थी तो किस मुंह से भारतीय जनता पार्टी के लोग देश की वैक्सीन को दूसरे देश को भेज रहे थे?
वैक्सीन से पहले अभी हमें ऑक्सीजन चाहिए यूपी में, अभी
एक प्रश्न,
आप कह रहे हैं वैक्सीन
ऑक्सीजन दो।
एक प्रश्न।
की कमी है।
हाँ,
दूसरा प्रश्न, क्या इस महामारी का जिसकी घोषणा तमाम सारे चिकित्सक बार-बार कर रहे थे कि सेकेंड वेव बहुत भयानक होने वाला है, क्या उत्तर प्रदेश में ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं बढ़ाए जाने चाहिए थे? क्या अस्थायी हॉस्पिटल्स नहीं तैयार किए जाने थे? क्या आईसीयू और वेंटिलेटर की संख्या नहीं बढ़ाई जानी चाहिए थी? लेकिन सरकार ने क्या किया? 531 आईसीयू बेड हैं केवल लखनऊ में, और पिछली बार जो साढ़े आठ सौ फंक्शनल आईसीयू बेड सरकार ने तैयार किए थे, इस बार वो घट के केवल 531 रह गए हैं ब्रजेश जी। यानी कि पहले वेव में जो हमारी तैयारी थी, इस सरकार ने इतनी घनघोर लापरवाही की है।
ये आप लोगों को इतनी इनसाइड इंफॉर्मेशन देता कौन है? इसका मतलब सरकार के भीतर बैठे कुछ लोग आपको सूचना देते हैं।
देखिए जो लोग नहीं नहीं ब्रजेश जी देखिए, जो लोग फील्ड में जाएँगे, बहन जी की तरह नहीं कि कहीं भी बैठ के बस बोलने लगे, योगी जी की तरह नहीं कि अपना ही बेड आरक्षित करवाते रहे, फील्ड में जो
Thank you, बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। वक्त कम है, मुझे कृपया सहयोग करिए,
चलिए, तो ये
लोग जाएँगे उनके पास
कृपया सहयोग करिए।
तो है पिछली बार कोरोना
सूचनाएँ होंगी।
ओके, सिर्फ डॉक्टर वैभव खन्ना बोलेंगे।
रोकने में जितना अच्छा मॉडल यूपी।
बहुत धन्यवाद, एक सेकंड रुक जाइए, कृपया सहयोग करिए, लड़िए मत, वक्त कम है।
अरे मुझे राजनाथ।
डॉक्टर वैभव खन्ना, दो चीजें हैं, क्या आप चाहते हैं और आपका सजेशन है कि उत्तर प्रदेश में जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल, नर्सिंग होम जो 50 बेड या उसकी कैपेसिटी के ऊपर हैं, इन सबको कोविड घोषित करके, इनको फैसिलिटेट करके वहां कोविड मरीज भर्ती कराए जाएं और सीएमओ का रेफरल लेटर सिस्टम बंद किया जाना चाहिए?
बिल्कुल ब्रजेश जी, ये हम, हमें लगता है क्रिमिनल है कि अगर हमारे अस्पताल का एक भी वेंटिलेटर खाली पड़ा है या गवर्नमेंट के किसी इंस्टीट्यूट का बेड खाली पड़ा है वेंटिलेटर और मरीज मर रहा है, इससे बड़ा हमें अपने लगता है क्रिमिनल ऑफेंस नहीं है कि एक आदमी गेट पे ऑक्सीजन तड़प रहा है और हम ऑक्सीजन ना दे पाएं। सरकार को फोर्सिबली कहना है वैभव खन्ना, आपको अपने अस्पताल के मरीजों में इलाज करना है। अगर आपके पास वेंटिलेटर है, अगर पीजीआई में बिल्डिंग में वेंटिलेटर है, आईसीयू है, इमीडिएटली कन्वर्ट कर दो। आज मैंने पता किया तो कैरियर जैसे मेडिकल कॉलेज के बेड फुल हैं। आप हालात देखिए, वो कॉलेज जहां मरीज नहीं थे, आज जब वहां बेड फुल हैं, जहां उतनी सुविधाएं भी नहीं हैं, तो शायद इससे बड़ी प्रॉब्लम नहीं समझ रहे हैं आप लोग। मैं फिर कह रहा हूं, वॉर फुटिंग पे डॉक्टर्स को, मेडिकल एडमिनिस्ट्रेटर्स को डे नाइट काम करना है। और हम बात कर रहे हैं नई बिल्डिंग की, अरे नई बिल्डिंग भूल जाइए, हम बात कर रहे हैं वैक्सीन की। अरे वैक्सीन का असर आएगा एक महीने बाद आएगा, एक तारीख को लगेगी। अरे अभी बात डेढ़ महीने की है, डेढ़ महीने आपको मैनेज करना है, कैसे मैनेज करेंगे? आपके पास बेड अगर नहीं क्रिएट करेंगे तो हवा में करेंगे। सिर्फ अनाउंसमेंट करने से अस्पताल नहीं बनते हैं, सिर्फ अनाउंसमेंट या तंबू लगाने से मरीज नहीं बचते हैं। मरीज Dr.Surya Kant भी समझेंगे, अरुण पगवाल जी बैठेंगे कि आपको सब कुछ चाहिए। एक अस्पताल चलाने के लिए जो है, जो बिल्डिंग है खाली बिल्डिंग बनी हुई है, जहां अस्पताल बने हुए हैं वो खाली पड़ी है।
जी
पीजीआई की ओपीडी बंद है, आरएमएल की ओपीडी बंद है, केजीएमसी की ओपीडी बंद है, क्यों नहीं उनकी कुछ बिल्डिंग ले लेते हो? यहाँ पे आईसीयू बेड्स हैं, क्यों नहीं लेते? हमें मालूम है, जब मुझे मालूम है। और मेरी अपील है उन डायरेक्टर से, मेडिकल एडमिनिस्ट्रेटर से, वो खुद आए, सरकार नहीं, वो खुद आए कि हाँ डॉक्टर दीवान साहब आए कि हाँ I am coming forward, ये बिल्डिंग को हम अगला बनाने जा रहे हैं, इस बिल्डिंग को हम आगे प्लान करेंगे दो दिन बाद, इसको करेंगे दस दिन बाद, इसको करेंगे हम पंद्रह दिन बाद।
जी। Thank you sir.
ये रोड मैप होना चाहिए, हर इंस्टीट्यूशन का रोड मैप होना चाहिए।
कोई प्लान होना चाहिए ना, कोई विजन होना चाहिए। ये तो विजनलेस लोग हैं जिनके हाथ में इस वक्त डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं, इनके पास ना कोई विजन है ना कोई प्लानिंग है,
हम नहीं, सब पढ़े लिखे लोग हैं, सब क्वालिफाइड हैं,
पता नहीं क्या पढ़ लिख के आए हैं, ऐसी
नहीं नहीं,
सब पढ़े लिखे
पढ़ाई किस काम
डिग्री पर तो बड़ा
क्वालिफाइड लोग हैं।
की।
विजय जी।
प्रश्न चिन्ह है, पढ़े लिखे लोग हैं, इस पर प्रश्न चिन्ह है।
ओके, डॉक्टर अनूप अग्रवाल, किस तरह का तनाव और दबाव आप लोग इस वक्त झेल रहे हैं लखनऊ में जो छोटे अस्पताल हैं या जो कोविड अस्पताल हो गए हैं या जो नॉन कोविड है वो भी?
देखिए, सबसे मैं फिर से बार-बार कह रहा हूँ, आज ही लखनऊ में लखनऊ नर्सिंग होम एसोसिएशन नाम की हमारी संस्था है और पिछले 24 घंटों से मैंने खुद स्वयं तीन ऑक्सीजन प्लांट लगाने वालों से बात करी। तीनों लोगों ने कहा कि हम इस समय ऑक्सीजन प्लांट नहीं लगा सकते हैं, हम चाहते हैं कि हमारी एसोसिएशन एक ऑक्सीजन प्लांट लगा ले किसी भी तरह से, जिससे प्राइवेट अस्पतालों को ऑक्सीजन मिल जाए। सबसे बड़ी समस्या इस समय सभी प्राइवेट अस्पतालों के साथ सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन की है, सिर्फ और सिर्फ इस बात की है कि वो रेफरल लेटर कैसे मिले और भर्ती हो। मैं फिर से आपके माध्यम से कह रहा हूं कि सरकार प्राइवेट अस्पतालों को कोविड अस्पताल बनाए, लेकिन साथ में उनकी सहायता करे, मदद करे। हैंड होल्डिंग की जरूरत है इस समय डॉक्टर्स के लिए, ना कि उनको डराए और धमकाए, उससे काम नहीं होगा। और मैं आपके माध्यम से कह रहा हूं कि अगर उत्तर प्रदेश शासन और लखनऊ के जो भी शासन में जिम्मेदार लोग हैं, अगर कोई भी उसमें लखनऊ नर्सिंग होम एसोसिएशन की तरफ से एक ऑक्सीजन प्लांट लगाना चाहते हैं, अगर उसको जल्दी से जल्दी लगवाने में मदद कर सकते हैं तो करें। शायद ये प्राइवेट अस्पतालों के ऑक्सीजन की समस्या को सॉल्व कर सकती है।
करेक्ट बात है, बहुत बढ़िया बात कही आपने जी। ओके, Dr Surya Kant, तमाम लोग ये भी कंप्लेन कर रहे हैं और सवाल भी पूछ रहे हैं कि कोविड के दौरान या उस ट्रीटमेंट के दौरान मानसिक अवसाद बहुत होता है, लोग डिप्रेस होते हैं, बहुत घबराए हुए होते हैं, क्या करना चाहिए उनको?
जी। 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 देखिए, उसके पहले मैं नेहा जी को स्पष्टीकरण दे दूं, मेरा उनकी तरफ उंगली उठाने का कोई प्रश्न वो आधार नहीं था। मैंने तो इसकी तारीफ की कि सरकार ने कैपिंग कर दी है, पाँच हज़ार का इंजेक्शन साढ़े तीन हज़ार में कर दिया है
ऐसे
जी।
और एक्सपोर्ट भी बंद कर दिया है, दोनों काम किए हैं।
जी।
अब मैं आपको कह रही हूँ बहुत अच्छी बात है कि आप बोल रहे हैं, बहुत अच्छा है।
लेकिन अभी डॉक्टर्स को अवेयर नहीं है कि ये इंजेक्शन काम नहीं करता है, ये अभी डॉक्टर्स के बीच में अवेयर नहीं है। आ, मेरा इशारा कहीं और था, वो शायद अपने ऊपर ले गई, कोई बात नहीं।
जी, करेक्ट। नहीं कोई बात नहीं, आप आप बोलें प्लीज।
जी, मैं आता हूं जो आपने बात कही कि एक तो मैं एक एक व्यक्ति की और तारीफ आज करना चाहूंगा।
प्लीज।
एक मैंने प्रधानमंत्री जी की तारीफ की दो कारण से कि एक तो एक मई से जो हमारी पुरानी डिबेट से इतनी बड़ी मेरी व्यक्तिगत रूप से डिमांड थी कि भाई 18 यूथ सबसे ज़्यादा एक्सपोज हो रहा है, यूथ को वैक्सीनेशन क्यों नहीं, आज पूरी हुई है। प्रधानमंत्री जी को मैं व्यक्तिगत रूप से धन्यवाद देता हूं और आपकी तरफ से भी।
करेक्ट है जी। जी।
दूसरा, उन्होंने कैपिंग की और एक्सपोर्ट बंद किया, रेमडेसिविर का डिमांड बहुत है। ये देखिए अलग विषय हो सकता है, Dr Surya Kant मानते हैं रामबाण नहीं है, लेकिन कुछ लोग अभी भी इसको अच्छा मानते हैं।
चलता रहेगा जब तक ये डिमांड है। और तीसरी में एक मित्र हैं हमारे यहाँ पर बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है लखनऊ में। सीएसआईआर का इंस्टीट्यूट है, उसके डायरेक्टर हैं डॉक्टर एस के बारिक। एक साइंटिस्ट या उनके किसी एम्प्लॉय की मुझे मालूम नहीं है, उन्होंने फ़ोन करके मुझे बजाया, बताया कि ऑक्सीजन के अभाव में और अस्पताल में एडमिशन ना होने के अभाव में उसकी मृत्यु हो गई। इतने व्यथित थे डायरेक्टर साहब कि उन्होंने मुझसे कहा कि डॉक्टर साहब, मैं अपने जो एनआरआई का गेस्ट हाउस है, उसमें एक हॉल में कुछ बेड इस तरह के तैयार करना चाहता हूँ कि जहाँ पर नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन हो जाए, नेबुलाइजेशन हो जाए और ऑक्सीजन हो जाए। तो मुझे इतनी खुशी हुई कि भाई इतने संवेदनशील होने चाहिए, लोग आने चाहिए।
जी।
और आज मैंने पूरा एक वन बेड आईसीयू का क्या आपको रिक्वायरमेंट होता है, कितना मिनिमम रिक्वायरमेंट होता है, मैं पूरे दिन आज हमारे चिकित्सा शिक्षा मंत्री चार घंटे हमारे साथ थे किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में, उनके साथ जाके पहला काम मैंने यही किया कि वो ड्राफ्ट किया और उनको व्हाट्सएप किया और मैंने कहा कि जो आपके ही साइंटिस्ट हैं या आपका कोई मेडिकल ऑफिसर होगा या कोई भी टेन प्लस टू बारहवीं पास का आदमी दे दीजिए, हम उसको तीन दिन की ट्रेनिंग में चला देंगे उस हॉल में चलाने के लिए।
जी।
लेकिन एनबीआरआई के साइंटिस्ट, कर्मचारी और वो सब जैसे ही वो प्रयोग शुरू हो जाएगा, जैसे ही उनके गेस्ट हाउस में एक कमरे में, एक बड़े हॉल में वो शुरू हो जाएगा, कम से कम एनबीआरआई ये सुख की सांस लेगा कि उनका कोई व्यक्ति जो है वो ऑक्सीजन या अस्पताल के अभाव में नहीं मरेगा।
अभी आपातकाल की स्थिति में लखनऊ जी। अभी आपातकाल स्थिति के हैंडल करने के लिए लखनऊ सक्षम है।
और जी सक्षम होता तो हम लोग डिबेट क्यों नहीं कर रहे होते, डिबेट क्यों कर रहे होते? तो हमारे सामने चुनौती बहुत बड़ी है। और आज
हम तंत्र कैसे खड़ा करें, ये सजेशन दो आप, जो जैसे डॉक्टर वैभव खन्ना ने बात रखी।
जी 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 नहीं, डॉक्टर वैभव खन्ना तो रोज ही बहुत बढ़िया सलाह देते हैं आपको, और मैं मेरी सलाह भी उन्हीं से मिलती जुलती है। अनूप जी की चिंता बहुत वाजिब थी कि अनूप जी अगर ऑक्सीजन की व्यवस्था करना चाहते हैं Uttar Pradesh nursing home association की तरफ से और आईएमए के जॉइंट एफर्ट से, तो मेरे ख्याल से इनकी सहयोग के लिए आने चाहिए लोग।
जी।
और मेरी स्वयंसेवी संस्थाओं से भी अपील है कि अगर वो कहीं केवल और केवल ऑक्सीजन हब, जैसे बीच में चलते थे हुक्का बार, इसी तरह कोई ऑक्सीजन बार या ऑक्सीजन हब करके अगर कोई शुरू कर सकते हैं तो ख्याल आके आए।
जी।
और ऑक्सीजन प्लांट, ऑक्सीजन प्लांट लगाने वाले, ऑक्सीजन प्रोडक्शन करने वाले बहुत सारे हम लोगों के संपर्क में हैं, हम उनको गाइड कर सकते हैं।
जी।
और मुझे अच्छा लगा हमारे एक मित्र ने भी फ़ोन किया कि हम भी एक इस तरह की व्यवस्था करना चाहते हैं, तो अच्छा है कि ऐसे और भी वो, वो राजनीतिक
मैं चाहता हूं कि इसकी सूचना आप पब्लिक डोमेन में भी डालें ताकि और भी लोग जो अवेयर हैं वो अपने Facebook और दूसरे माध्यमों से हम भी उसे प्रचारित और प्रसारित करेंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जो स्वयंसेवी संस्थाएं किसी भी, आप प्रचारित करिए कि जो स्वयंसेवी संस्थाएं इस कोरोना युद्ध में आगे बढ़ के किसी भी फॉर्म में सहयोग कर सकती हैं, Dr Surya Kant से संपर्क कर सकती हैं।
धन्यवाद सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद। बहनों भाइयों, आप सबको मास्क पहनना है, सोशल फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, सावधान रहना है और घर पर ही रहना है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।